हेलो दोस्तों अनसुप्रिया चैनल में आपका स्वागत है आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ यूट्यूब वास्टाइम 4000 आवर्स कैसे बढ़ाएं उसके मैं 9 टेप्स लाएं हूँ ये आपके लिए बहुत हेलफुल वीडियो रहेगी अगर आप देखोगे तो इससे जरूर कुछ न कुछ वास्टाइम बढ़ाने में आपको बहुत ही हेलफुल मिलेगी तो चलिए मैं स्टार्ट करती हूँ दिन प्रति दिन यूटीव पर वीडियो पुश्ट करने वालो लोगों की संख्या बढ़ती जा रही है आज बहुत से वीडियो वी ग्रेटर हैं जो अपनी होनर को लोगों के सामने प्रस्तूत करने के लिए यूट्यूब का सारा लेते हैं ऐसे थी बहुत से creator हैं जो खुद से वीडियो नहीं बना कर किसी और के वीडियो में थोड़ी बहुत changes करके अपने चैनल पर डाल देते हैं लेकिन वो YouTube से पैसा नहीं कमा पाते हैं क्योंकि YouTube ने एक update में सिया साफ कर दिया है अपने वीडियो एट्स दिखाने के लिए आपके पास 4000 घंटे का वाच टाइम और 1000 सब्सक्राइबर होना जरूरी है यूजर्स को एक आकर से अक और यूनिक वीडियो पसंद आता है उन्हें हमें से नई content की तलास होती यदि आप उन्हें पूराने content दिखाना चाहोगे तो वह क्या देखेंगे जबकि YouTube पर पहले ही बहुत से original और high quality content पढ़ा हुआ है आज मैं इस वीडियो में बताने वाली हूँ कि YouTube पर watch time कैसे बढ़ाएं और watch time increase कैसे करें इसके 9 tips बताऊंगी तो चलिए मैं start करते हूँ अगर आप मेरे चैनल पर new है तो मेरे चैनल को subscribe जरूर कर लिजीगा क्योंकि जो नई वीडियो आएंगे तो आप पो जरूर मिल जाएंगे फाले तो चलिए मैं start करते हूँ YouTube वास time का बाग cool से मैं होता है जो यूजर से अपने चैनल पर upload की कई वीडियो को देखने में spend करते हैं आप YouTube एनलाइस्ट करके अपने चैनल का cool वास time देख सकते हो दोस्तों YouTube से पैसे कमानी के लिए यानि YouTube के monetize के लिए आपको Google AdSense का approval लेना होता ताकि वीडियो के साथ ads दिखाया जाए और Google AdSense के माध्यम से आपको earning हो लेकिन YouTube पे Google AdSense का approval के लिए आपके पास 4000 घंटे का वास time होना हो सकते है यानि आपके द्वारा अप्रूट की YouTube वास time increase कैसे करें तो इसके लिए यहां महतुन मैं आपको टिप्स बताने जा रहे हो जिससे कि आपके वास time increase होगे जो आप बढ़ा सेखोगे तो चलिए मैं स्टार्ट करते हूं लोग्त्री और काम के विश्चे पर वीडियो बनाए ओके यूट्यूवर ऐसे होते हैं दिमांड ज्यादा हो ऐसे वीडियो बना जिसे लोग ज्यादा यूट्यूब पर खोचते हों सर्च करते हों कि अदि आप अपनी रूची का वीडियो बनाते हैं तो हो सकता है कि लोग उस वीडियो के इंटरनेट पर सर्च ही न करें क्योंकि यूजर को अपनी सोच काफी अलग होती है इसलिए आप वीडियो तो बनाते रहेंगे लेकिन उस पर व्यूज नहीं आएंगे और अगर व्यूज नहीं आएंगे तो आस टाइम कैसे बढ़ेगा इसलिए आपको एक ही विशेय पर तलास करनी है लोग ज्यादा सर्च करते हों उस टॉपिक को जो लोग क के लिए keyword research करने के लिए कोई भी online टूल के इसमाल कर सकते हैं जिससे कि आपको यह पता चल जाए कि आपको कौन-कौन से keyword इसमाल करने हैं आप इस keyword के इसमाल कर रहे हैं वह कितने वार research किया जाता है दूसरा tip से आकर सक content बना YouTube वास्टाइम बढ़ाने के वास्टाइम बढ़ाने के लिए सबसे पहले चीज यह है कि आपको यह ध्यान देना है कि user का demand क्या है आप फालतू का content नहीं बनाए आपको सबसे पहले यह सोचना चाहिए कि user को आखिरी पसंद क्या है वी जान बूझ कर आवस्कता से अधिक लंब ना करें ताकि ध्यान रहे कि आपके वीडियो को user को अच्छे से उस चीज के जनकारी मिल पारे हो जो जिस चीज के बारे में वीडियो बना रहे है तलास है ध्यान देकि वीडियो में सधारन सब्दों के इसमाल करें यदि आप आज के साथ वीडियो को record कर रहे तो वीडियो में पूरी energy के प्रदर्सित करने का कोस्त करें आप वीडियो में कुछ ऐसा दिखा सकते जिसे के user का ध्यान खीच कर रखे हमेसा उन्हें कुछ नया दिखाने या बताने का प्रयास करें यह मेरी दूसरी टेप से पैसा करोगे तो आपके यूट्यूब के वास्टाइम जरूर इंट्रेज होंगे यह एक प्लेइलिस्ट जरूर बना यदि आप रिलेवन टॉपिक के जोड़े प्लेइलिस्ट बनाते हैं यदि आपके चैनल पर एक वीडियो भी user को पसंद आती है तो हो सकता है आपके प्लेइलिस्ट क वास्टाइम उतना अधिक बढ़ेगा फोर टीप से लास्ट स्क्रीन में वीडियो काट का इस्तमाल जरूर करें यूट्यूब का लास्ट स्क्रीन किसी भी यूट्यूब चैनल के वास्टाइम बढ़ाने में बहुत मत करता है यह एक ऐसी वीडियो हाइपर लिंक जैसा होत इससे वीडियो थोड़ा आकरसक अट्रेक्टिब भी हो सकता है और वास्टाइम बढ़ाने मदद मिलेगी फिप टीप्स में है कि अपने वीडियो का टाइटल अनुकूल जरूर करें आप जानते हैं यूट्यूब एक सर्च इंजन है इसलिए आपको वीडियो के लिए सर् और टेक्स सामिल है वीडियो के साथ इससे जूड़ी जनकारी जो आपसे वीडियो को बनाया है इसके टाइटल और डिस्क्रिप्सर पे जरूर बताए साथ ही टाइटल तथा डिस्क्रिप्सर पे भी किवर्ट का इस्वाल करें जिस पर आप वीडियो को रैंक करवाना चाह साथ ही यदि अपने वीडियो में कुछ copyright जाए जो का इसमाल किया है तो उसको भी credit में जरूर दे 6 tips है अपने चैनल को optimize करें कोई भी user यदि आपके YouTube चैनल पर आता है और अगर आपके चैनल के अन्य वीडियो के तलास होगी तो आपके चैनल को जरूर विजिट करेंगा ऐसे में आपके चैनल को optimize रखना यानि आपके चैनल पर सही profile photo, banner आदी लगाना जरूरी है कि साथ साथ social media, link, website, description आदी का भी होना जरूरी है ताकि यूजर को असानी से पता चल जाए कि आप चैनल पर किस तरह का वीडियो पोस्ट करते हैं ध्यान दे कि आपके profile photo 800 x 800 pixel होना जरूरी है छोटी format में देखने पर यह अच्छा दिखना चाहिए ठीक है आपके cover image कम से कम 2560 x 1440 pixel का होना चाहिए साथ ही आपके चैनल का description जो information tab में प्रदर्शित करता है वो 1000 चैनल का होना चाहिए description में keyword का इसमाल अवस्य करें ताकि search result में आपका चैनल आसानी से दिखे मतलब आप उसमें ऐसा से ऐसा सा इसमाल करें ताकि कोई भी search करें तो आपके वीडियो उसके उत्तक जरूर से जरूर पहुँआ जल्दी से जल्दी जिससे आपके views बढ़ें आपके बस 7 tips है आई-catching thumbnail जरूर बनाए वीडियो thumbnail वह होता है जो वीडियो सर्च के जाने पर वीडियो के साथ image की रूप में दिखाए देता है जो first में रहता है एक अच्छा और eye-catching thumbnail आपके वीडियो को click through rate को बढ़ाने मदद करता है जिससे आपके वीडियो भी ranking बढ़ेगा तो आपके वीडियो का वास्टाइम भी बढ़ेगा वीडियो अपलोड करते से में एक auto generation thumbnail दिखाए देता है उसके बजाए अलग से भी design किया जाता है thumbnail thumbnail design करते से में ध्यान रखें इससे वो चीज mention हो जाए जो आप वीडियो बनाने वाले है मतलब जिस चीज पर वीडियो बना है उसी का उसमें mention करें thumbnail पर इसका background चमकीले clear कर रखें ताकि वीडियो देखकर कोई वीडियो तरफ जादा करसे तो और आपका views बड़ें साथ ही वीडियो thumbnail में अपने channel का watermark भी लगाए ध्यान रहे कि thumbnail में सामील चीजों का ऐसा होना चाहिए जो user का ध्यान आपकी तरफ attract करें जो होते हैं वह important है वह eye catching मतलब जो भी users है वह मतलब आपके thumbnail देखकर ही आपके वीडियो को देखते हैं वह आपका first में जो लगा रहता है फोटो वह अच्छा रहता है तो उसे आपके वीडियो को जाके वीडियो करते हैं 8 tips है अनी social channel पर अपने वीडियो का परचार जरूर करें यदि आपके पास अनी social media followers है तो हर बार जब आप YouTube पर एक नया वीडियो अपलोड करते हैं तो अपने followers को बताएं साथ ही अपने website पर अपने YouTube वीडियो को blog post pages को invest करें जिसी के अधिक सदिक लोगों की द्वारा वी आपर account बना कर followers बनाना शुरू करें ऐसे करने साथ का YouTube channel काफी समय में लोग प्रिय हो जाएगा और आपके ज्यादा ज्यादा वीडियो मिलेंगे एंड वास्टाइम बढ़ जाएगा 9 tips ता नियमित रूप से वीडियो को upload करें यूट्यूबर एक गलती करते हैं वे अपने channel पर नियमित वीडियो को upload नहीं करते हैं डेली नहीं डालते वीडियो को कई लोग कुछ समय के लिए वीडियो upload करने के बाद जब वीडियो नहीं मिलते तो वीडियो बनाना और upload करना इच्छक हो देते हैं बन कर देते हैं वे निरास हो जाते हैं कि मेरे वीडियो पर वीडियो पर वीडियो नहीं मिल रहे हैं तो फिर मैं upload नहीं करूँगा यह उ अप्लोट करते रहो, भी आप कुछ अच्छा नहीं करेंगे, तब तक यूट्यूब को आपके चैनल पर भरोसा नहीं होगा, यूट्यूब को आपके नई चैनल पर वीडियो पर भरोसा करने में समय लगता है, इसलिए सब कुछ भूल जाए, बस अच्छे वीडियो बनाते रहें, किसी भी दिन सब्ता में तीन से चार दिन वीडियो अप्लोट जरूर करें, नहीं कर पाते हो, तो सब्ता में कर सकते हो, कि आपके वीडियो की कंटेंट गुनवत्ता अच्छी होगी, तो लोग और यूट्यूब निसी दुरूप से आपके चैनल वीडियो को पसंद करेंगे, नहीं बस अच्छे वीडियो बनाते रहें, यह मैं चैनल पर वीडियो अप्लोट करते रहें, पेड़नाम बहुत जल्दी आपके आँखों के सामने आएगा, तो थैंक यू, मुझे जिक कमेंट में जरूर बताना, मेरा ये वीडियो कैसा लगा, क्योंकि मैंने ब आज टाइम इंक्रेज हुआ कि नहीं, यदि आपके पास एक यूट्यूब चैनल है, तो बहुत ही हेल्पूल रही होगी वीडियो, सो थैंक यू